हेलो दोस्तों स्वागत आपका अपने यूटूब चैनल रोहित गोश्वामी लॉग लास्टिज में आज हम आपको कराने बारे हैं LLB फर्स्ट येर का फर्स्ट येर और फर्स्ट सैमिस्टर फर्स्ट सैम का जो हमारा पहला पेपर होता है जूरिस जूरिसफेस्ट का जो पेपर है पहला इसमें अपसे पहले मैं आपके लिए छे पान से छे वीडियो डाल चुका हूँ जो हमारे जूरिसपुडेंस पर ही हैं ये मेरी साथमी वीडियो है जिसमें हम आज कराने बारे हैं आपको रोडॉल्फ इस्टेम्लर ये रोडॉल्फ इस्टेम्लर का प्राकर्तिक सिद्धान्त ये रोडॉल्फ इस्टेम्लर का प्राकर्तिक विधी का सिद्धान्त कराने वाले हैं अब से पहले मैं अपने यूटूब चैनल पर जूरिस्पुडेंस से संबंदित काफी क्लासिश डाल चुका हूँ जैसे लियो से लेके तीस नमबर तक करा जाता है दूसरा मैं करा चुका हूँ शैबनी करा चुका हूँ और सर हैंडरी मैन करा चुका हूँ हैंडरी मैन और दीन रासको पाउंड करा दिया है एक हमने अब भी कराया था इससे पहली वीडियो थी हमारी बोजो Keylson का मूल मानक से दानत Keylson का मूल मानक तो यह काफी जादा बूजे जाने वाले पिरस्टौ में सीख है अब तक मैं जितने प्रेसं करा रहा हूं जितने question आपको मैं करा चुका हूं यह जादा सारे के सारे important है मैं आपको एक पैर बताए दे रहा हूं जूर इसके अंदर आपको बारह कोश्चन कराने वाला हूं है और बारह में से मेरी आपसे बादा है आपके इस हंड्रेड में से हंड्रेड नंबर का पेपर फसने वाला है एक भी नंबर का आउट ऑफ साइड ही नहीं जाएगा सारा के सारा पेपर हमारे इनी बारह कोश्चन में से आने बाला है यह स्वयम बनाए हुए नौट से एक भी आपका प्रेशन पांच नंबर का भी आपकर आउटर नहीं जाने बाला है 100 to 100 आपके फसने बाले लेकिन आपसे इतनी रुकेश्ट है कि हमारी सब्री वीडियो को देखिएगा क्योंकि आपने अगर एक भी कोशन मिस करा और सपोच करो वही कोशन अगर हमारे एक्जाम में आ जाता है कभी 10 में आ जाता है कभी 20 में भी आ जाता है तो इस पिरकार यह है हमारे अक्षर कोशन अपहज जाते हैं ऐसे और 20 का तो होता ही है लॉंग कोशन तो आपसे रोकेश्ट है कि इस वीडियो को जराबी स्किप्ट नहीं करिएगा जराबी इधर से उधर न छोड़िएगा न काट करना देखिए क्योंकि आपका पूरा कोशन खराब हो जाएगा पूरी आपकी मेहनत बेकर हो जाएगी वीडियो देखने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को भी लाइक सेर और सब्सक्राइब कर देजगा और चलते हैं आगे अपनी वीडियो पे देखते हैं प्राकर्तिक बिधी, प्राकर्तिक बिधी, रोडॉल्फ स्टेमलर, नव कांटवादी सिध्धान्त के समर्था, रोडॉल्फ स्टेमलर के बिधी समंदी विचारों का वरणित कीजिए, कभी कभा हमारे पांच नमबर में यह आ जाता है कि नव कांटवादी सिध्धान्त पर ब्याख्या करो, या टिपड़ी लिखो, इतना ही आ जाता है कभी कभा नव कांटवादी सिध्धान्त पर टिपड़ी करो, तो यह हमारे पांच नमबर, दस नमबर में आ जाता है, इस च चोटी चोटी चीजों को भी ध्यान रखना दुबारा पढ़ता हूं पर ऐसा नब कांटवादी सिद्धान्त के समर्थक रोडॉल्फ इस्टेमलर के विधी संबंदी विचारों का बरणन कीजिए तो कांट के दार्शनिक जर्मन सिस्थे रोडॉल्फ इस्टेमलर 1858 1938 का इनक प्रियासिक सामाजिक विचारों में प्रारम्ब हो गया था जोसेप कोहिलर ने विधिक बिन्यमे का धोय संस्कृति को बढ़ावा देना माना धे कह सकते हैं धहरे कह सकते हैं संस्कृति को बढ़ावा देना माना धे हैं यहां पर यह आकटन है परन्तु यह पूर्ता सापे विचार व्यक्त किया की संस्कृति के पृति वद्ध विधी के लिए नैतिक मुल्यों का सम्मान आप सके। नवीन प्राकर्तिक विधी दर्शन मैं अनुभब निर्पेच तर्क पर महत्तपूर्ण योगदान का सेर्य कांट के दार्शनिक जर्मन सिस्य रोडर्प स्टेमलर को है। इस्टेमलर कांट से यहां तक सहमत थे कि द्रस्य की पहचान मानब अनुभब निर्पेच सरेणियों और रूपों में वास्तविक्ता के निर्प्छन के बना प्राप्त हो सकती है। इस्टेमलर कांट से यहां तक सहमत थे कि द्रस्य की पहचान मानब अनुभब निर्पेच सरेणियों और रूपों में वास्तविक्ता के निर्प्छन के बिना प्राप्त हो सकती है। आगे चलते हैं अपने प्रैसन पर चराबी काट काटिये करना वीडियों नहीं आपका पूरा का पूरा लॉंग कोशन आपकी मेहनत खराब हो जाएगी। तो देखिए आगे क्या कहरा हैं परन्तु इस्टेमलर काट से इस मामले में अलग हो जाते हैं कि उन्होंने बिदी के बिचारों को दो तत्वों में बाढ़ दिया है। पहला है बिदी की संकल्पना, दूसरा है बिदी का बिचार, कांट द्वारा दी गई बिदी की परिभासा। अक्तर हमारे एक्श्दाम में ये भी आ जाता है कांट की परिभासा दीजिए, पांच नमबर में आ जाती है कांट की परिभासा, तो इस चीज को नोट कर लीजिए का बहुत बहुत हैं कांट की परिभासा बूजी जा सकती है, तो पढ़ते आगे, यह उन दसाओं का और हमारे लॉंग कोश्चन में लिखनी ही होती है। इस्टेम्लर ने इसे द्रूटि पूर माना है। क्योंकि यह ठीक या उचित विधी के साथ विधी की संकलपना का ब्रहमुत्वन करता है। विधी की संकलपना विधी की परिभासा के अंतरकत मानवतिहास में प्राप्त विधी के सभी अनुभव और प्रारूप समलित है। उनके अनुसार है विष्टरतम परिभासा इस फॉर्मूले पर आधारित है कि विधी अनुलंगनिय और स्विच्चाचारी सामविक इच्छा है। इसमें कई अन्य तत्व शामिल हैं जैसे विधी सामविक इच्छा है अता यह सामाजिक जीवन का प्रतिविम्ब है। आगे चलते हैं और दूसरा क्या कहता है कि यह सामाजिक सहयोग का अउज़ार है। मातर अपनी इच्छा पूर्ति का नहीं। तीसरे नमबर पर विधी सामविक इच्छा की अभिव्यक्ति है जो स्विक्षचाचारी और संप्रभू हैं अता एक बार निर्मित होने के बाद उसे आवश्चक बल मिल जाता है। आगे चलते हैं चौते नमबर पर क्या कहता है। विधी के नियम में अनुलंग नियता का तत्व होता है। इस तरह विधी नागरिकों और विधी निर्माताओं दोनों पर बाद्यकारी होती है। तूसरे नमबर पर कहता है कि विधी का बिचार। विधी का बिचार नयाय की अनुभूती होती है, देश काल की दसाओं में समभपून सामाजिक जीवन में समानता का विधी प्रियास नयाय का मुल सिद्धानत है, सामाजिक उद्धिसों के साथ व्यक्तिकत इच्छाओं का समायोजन कर इस पिरकार की समानता कायम की जा सकती है इस्टेंबलर के चार मूर्भुष सिद्दांतों में दो सम्मान से तता दो भागिदारी से सम्मान के सिद्दांती इसमें कहा गया है कि इस्टेमिलर के चार मूर्भू सिद्धांत हैं जो दो सम्मान से संबन देते हैं तता दो भागेदारी से संबन देते हैं देखते हैं आगे अपना पहले जो है सम्मान से जो संबंदिते हैं हमारे व्यक्ति की स्वेक्षा की अंत्रवस्तू दूसरे की निरंकों से इच्छा पर आधरेत नहीं होनी चाहिए पिरतेक विदी मांग इस तरह कायम रखी जाएगी की बाद्धे व्यक्ति से पराणी बना रहे भागेदारी संबंदी सिद्धान्त ये जो दूसरा इनका सिद्धान्त है भागेदारी संबंदी सिद्धान्त विदीता वाद्धे व्यक्ति को निरंकों से समूदाय से वहिस्क नहीं किया जाना चाहिए दूसरे नंबर पर क्या काया है निर्णे की प्रतिक विधिक सक्ति इससे प्रभावित व्यक्ति को समूदाय से केवल इस सीमा तक वहिस्क्रत कर सकती है कि वह सह प्राणी रह जाए दूसरे सब्दों में वह अपना आतम सम्मान पनाए रखे इस्टेमलर की प्राकर्तिक विधि की व्यक्षा में कांट की व्यक्षा की अपेक्चा दो सुदार है पिर्थम स्वर्तंत व्यक्तियों की जगे व्यक्तियों के समूदाय की बात करने के कारण इस्टेमलर की व्यक्षा कम व्यक्तिवादी है दूतिया प्राकर्तिक व्यक्षा में सकारात्मक विधी के लिए जैदा विभिनिता की गुंजाईस है आगे हैं हमारा पेश नमबर पांच पे इस्टेम्लर ने स्वेम इसपष्ट किया है कि केबल एक विधी का नियम नहीं है कि जिसकी सकारात्मक अंतरवस्तु को पूर्व से निश्चित किया जाए इस प्रकार इस्टेम्लर की प्राकरतिक विधी परीवर्थनिय अंतरवस्तु वाली प्राकरतिक विधी है एक बात में आपको फिर बताये देता हूं कोशन हमारा हो चुका है आप इसे देखिएगा जूरुस का एक नियम है जूरुस को जब हम पढ़ते हैं जुरिस्पुडेंच को हम जब पढ़ते हैं, हमारा विदी सास्तर जो होता है, अगर हम इसको जराबी इधर से उधर करते हैं, अगर हम कोई कोशन याद कर रहे हैं, अगर हमने जराबी इधर से उधर इसे छोड़ दिया, या हमने इसे अपने मन से नहीं पढ़ा है, अगर य यह बहुत ही टफ हो जाएगा इसलिए जूरिस्पुडेंस में सब ज्यादा बैक आती हैं सब ज्यादा बच्चे डरते हैं क्योंकि बच्चे क्या करते हैं इसको पढ़ते नहीं है वह हलके में ले जाते हैं तो आप से मैं फिर यही कहता हूं कि जो मैं आपको कोशन करा रहा ह क्राइब सारे और मैंने दाले होएं अपने यूटूप अपने देखिएगा उन्हें देखने के बात अपने एक नौट्प बनाएए एक डायरी बनाइए न civ alw discussed शॉय मेय दोरा वीडियो देखके अपने सेल्फा सेमाइब बना और उनको उतारू उतार उताने के पाड़ आसान तरीके से याद करो अगर आप इसे अब धीरे धीरे याद नहीं करोगे या आप इसे इधर से उधर करोगे तो मैं कहता हूँ कि आपको यह बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा जूरिस्पूडेंस में इसी बज़े से बैक आती हैं तो मैं आपसे फिर कह रहा हूँ को वीडियो को कंट्यूने देखिए नौट्स बनाईए और एक से दो बार इसे लगातार पढ़िएगा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो पिलीज हमारे चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो देखने के लिए टेक केर धन्यवाद स झाल